हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा अगला टॉपिक है धार्मिक जीवन। ऋग्वैदिक काल में लोग, लोगों की धार्मिक जीवन कैसी थी? तो चलिए देखते हैं पहला पॉइंट। ऋग्वैदिक लोग बहुदेव एवं प्राकृतिक पूजक थे। दूसरा पॉइंट है, मूर्ति पूजा का प्रमाण नहीं, मंदिर का प्रयोग नहीं। ऋग्वैदिक काल के जो लोग थे वो मूर्ति एवं मंदिर के किसी भी तरह से हमें यहाँ साक्ष्य देखने को नहीं मिलते हैं। ऋग्वैदिक काल के लोग मूर्ति पूजा नहीं करते थे। अगला पॉइंट है, इस समय देवताओं को तीन श्रेणी में बांटा गया था। ये लोग प्राकृतिक पूजक थे और इस समय जो वे जो देवताओं को मानते थे उनको तीन भागों में बांटा गया है। पहला है पृथ्वी के देवता, दूसरा है आकाशीय देवता, तीसरा है अंतरिक्ष के देवता। तो देखते हैं हम लोग पहला पृथ्वी के देवता में कौन-कौन से देवताओं को ये लोग पूजा करते थे। पहला है अग्नि, सोम, पृथ्वी, सरस्वती और बृहस्पति। आकाशीय देवता थे सूर्य, चंद्रमा, मित्र, वरुण, पूषण, विष्णु, सविता, अदिति, उषा। ये सभी आकाशीय देवता थे। अगला है अंतरिक्ष के देवता इंद्र, रुद्र, मरुत, वायु और पर्जन्य। ये सभी अंतरिक्ष के देवता थे। चलिए आगे देखते हैं। ऋग्वेद में मूल तैंतीस देवताओं का उल्लेख मिलता है। अगला है सबसे प्रमुख देवता इंद्र को माना जाता था। इंद्र के कई नामों का भी प्रयोग किया गया है, जिसमें है पुरंदर, वृत्रसुर। इसका उल्लेख ऋग्वेद में 250 बार किया गया है। अगला पॉइंट है दूसरा प्रमुख देवता अग्नि। इसके लिए ऋग्वेद में 200 बार मंत्रों का उल्लेख किया गया है। ऋग्वेद का प्रारंभ अग्नि मंत्र में होता है। देवताओं को गुप्तचर कहा गया है। आगे देखते हैं सोमदेव का नौवें मंडल में एक सौ चौवालीस बार उल्लेख हुआ है। आगे है ऋग्वेद के पांचवें मंडल में कृषि के लिए पर्जन्य देवता का उल्लेख किया गया है। कृषि के लिए पर्जन्य देवता का उल्लेख किया और पर्जन्य देवता जो थे वो अंतरिक्ष के देवता थे। अगला है वरुण को जल का देवता माना जाता है। इसका उल्लेख तीस सूक्तों में हुआ है। इसे शक्ति, नैतिक और न्याय का देवता कहा गया है। अगला पॉइंट है मित्र वरुण का सहयोगी बताया गया है। तो ये सब पूरे विस्तार से लिखा हुआ है, आप लोग अगर रीडिंग कर लीजिएगा तो सारा कुछ समझ में आ जाएगा। आगे देखते हैं ऋग्वेद में शब्दों का उल्लेख। किन किन शब्दों का ऋग्वेद में कितने बार उल्लेख किया गया है। पहला है जन 275, अश्व 215, गाय का उल्लेख एक सौ छिहत्तर बार हुआ है, विष का उल्लेख 170 बार, सोमदेव 144, विष्णु 100, सेना 20, ग्राम 13, यमुना तीन बार। यमुना का तीन बार उल्लेख किया गया। और आगे है रुद्र तीन बार, वैश्य शूद्र गंगा राजा पृथ्वी। समुद्र का एक बार उल्लेख किया गया है, सभा का आठ बार, समिति का नौ बार। ये सब हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। आगे देखते हैं ऋग्वैदिक कालीन नदियाँ। पहले इनको ऋग्वैदिक काल में इनको किन नामों से जाना जाता है नदियों को, और अब आधुनिक समय में इन्हें किन नामों से जाना जाता है। तो प्राचीन नाम, आधुनिक नाम। क्रुमु उसका आधुनिक नाम है कुर्रम, कुंभा काबुल, वितस्ता झेलम, असिक्नी चिनाब, परुष्णी रावी, शतुद्री सतलज, पिपासा व्यास, सदानीरा गंडक, दुष्टावती घग्गर, गोमती गोमल, सुवस्तु स्वात, सिंधु सिंधु, सरस्वती घग्गर, सुसो सुसोमा सोहन, मरुद्वृधा कमवरुणमन। तो ये सब है ऋग्वैदिक कालीन नदियाँ। और इसमें से कुछ कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जो है परुष्णी और वितस्ता, शतुद्री, पिपासा, सदानीरा, सिंधु, सरस्वती, ये सभी प्रमुख नदियाँ हैं और हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये सब आप लोग पढ़ लीजिएगा। और आज के लिए इतना ही, अगले दिन अगला टॉपिक शुरू करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए।